हालो गाइस, आज हम नुमेरिकल करने जा रहे हैं, विच इस बेस्ट अपॉन कंसर्वेशन ओफ मुमेंटम, तो हमारे पास जो फर्स्ट नुमेरिकल आ रहे हैं, टू अब्जेक्ट इच ओफ मास 1.5 केजी और मुव इन सेम स्ट्रेट लाइन बट इन ओपोसिट डिरेक्शन, दो अब्जेक्ट हैं, जिनका जो मास है, वो बिल्कुल सेम है, तो ये मेरे पास A है, ये मेरे पास B है, ये दोनों सेम सड़क पे आ रहे हैं, लेकिन ओपोसिट डिरेक्शन में आ रहे हैं, आगे, अब ये दोनों स्पीड से भी सेम ही आ रहे हैं, दोनों का मास भी सेम है, लेकिन स्पीड भी सेम ही है उसके बाद है the collision during which they means before collision collision से पहले अब collision से पहले दनों की speed जो है वो सेम है तो आपने पहले तो ध्यान रखने कि अगर कोई भी दो object वो opposite direction से आ रहे हैं तो उनकी जो speed होगी उसके आगे अगर वो opposite direction में है तो हम negative sign यूज़ करते हैं तो आपने जो ध्यान में रखनी है उसके बाद यहां पर before collision दिया हुआ है तो before collision means टकराव से पहले जो velocity होती है उसे always हम U से represent करते हैं और टकराव के बाद जो होती है उसे हम V से represent करते हैं तो मैंने इसे U1 और U2 ले लिया ठीक है अब इसके बाद उन्होंने क्या बोला है कि the collision during which they stick together what will be the velocity of combined of object after collision टकराव के बाद टकराव के बाद की condition के बारे में बात की है कि टकराव के बाद बताओ कि उसकी speed क्या होगी ठीक है तो अब हमने पहले क्या लगा दिया कि conservation of momentum के according क्या है कि before collision और after collision उसकी बात करनी है M1 V1 M2 V2 M1 U1 M2 U2 ठीक है हमने वह लिख लिख दिया first का मास सेम है velocity सेम है मास सेम है velocity सेम है लेकिन अपोजिटर तो negative sign यूज़ कर दिया हमने यह solve हो गया अब आप इस साइड आओ अब यहां पर M1 सेम है V1 भी सेम है M2 V1.5 है V2 हमें पता नहीं है में इसकी टकराने के बाद velocity का पता नहीं है अब कि अब उन्होंने बोला है कि यहां पर दा कोलीजन डियूरिंग विच दे स्टिक टुगैदर अगर कभी भी ऐसा कोई वर्ड यूज होता है तो ध्यान में रखना है कि जब स्टिक टुगैदर हो जाते हैं तो मास को हम प्लस कर देते हैं M1 प्लस M2 वह एड हो जाता है दोनों का मास फिर कंबाइन फॉर्म में लेते हैं तो इसलिए यहां पर जब स्टिक टुगैदर वर्ड आ गया तो मैंने क् विखोज और यहां झाल लिया 3.0 कि दिनकाल है विखोज गॉंद को ऊंसर के आगया मेरे पास 0 जी कि अब वीटो को मैंने वी क्यूं लिया है क्यूंकि वह पहले भी सेम स्पीड से हैं उनका मास भी सेम ही है अब वह दुबारा जब तकराएंगे तो भी वह दोनों सेम स्प नेक्स्ट कोश्चन जो है वो हमारे पास आ रहा है कोश्चन आप रीड करें होकी बॉल ओफ मास्ट इस ट्रैवल एट इस टक बाइए होकी स्टिक सो एस तुर टरन इट अलॉंग इस ओरिजनल पाथ विद विलॉस्टी ओफ दिस होकी स्टिक का वेट दिया हुए और वो इतन तो जब वो वापस आ गी है तो अपने ध्यान रखना है कि यहां पर रिटर्न वर्ड आ गया है तो जो हमारे पास यह विलॉस्टी ओस के आगे हम नेगिटिव साइन यूज़ करेंगे पहली बात मैंने क्या किया पहले उन्होंने आगे अब नेक्स अप नेक्स अप देखत हैं मेगनिचूड में ओनली हम वेल्यू लेते हैं तो इसलिए अगर वो पॉजटिव या नेगटिव में होगा तो आपने वो साइन नहीं लेना ध्यान रहे अब हमने क्या किया अब इनीशिल मोमेंटम की पहले बात करते हैं कि मास कितना था 200 ग्राम का और वो कितनी केटी मीटर मीटर पर सेकिंड हो तो उसकी हम यूनिट न्यूटन ले लेते हैं तो इसलिए मैंने अपनी को न्वीनियंस के लिए ग्राम से केजी में पहले कंवर्ट कर दिया है फिर पर केजी में क्या लगाया एम इंटु यू सिमिलरली इस केस में भी है ऐसे कि अम में तो negative of लग जाएगा अब इसका आंसर भी हमारे पास आगे अब उन्होंने बोला change in momentum तो change को find करने के लिए हम final minus initial करते हैं तो final क्या है minus one initial क्या है minus इसके बाद यह रहा है तू तो इसकी value आगी minus three kg meter second minus one अब मैंने आपको पहले ही बताया कि negative sign कभी भी magnitude में consider नहीं होता और इसलिए हम इसका answer क्या लेंगे three kg meter per second remember that thing I hope आपको यह दोनों जो numerical हैं with the help of conservation of momentum formula clear हो गए होगे thank you